हेलो बच्चों जेश्री कृष्णा सिद्धिन दी विद्याले ओनलाइन क्लासिस में आपका स्वागत है तो फर्ष्ट क्लास आज हम इंग्लिश में क्या सीखेंगे बच्चों वीक्स नेम मतलग दिनों के नाम आप जिसको सब्ता भी बोलते हो सब्ताओं के नाम दिनों के नाम है ना इंग्लिश में बोलेंगे वीक्स नेम मतलब संडे मंडे टूस्डे वैनस्डे ठस्डे फ्राइडे सेटर डे इससे पहले हमने क्या सीखेते कलर स्नेम सीखेते सीखेते बच्चों तो आप लोगों ने वो लिख लिए लिखने का मतलब यह नहीं कि आप लिख लोगे वाल याद भी करना है उसको आपके साथ और उसको आपके एक्जाम में भी आएंगे लिखने के साथ साथ आपको याद भी करना है तो आज हम क्या सीखेंगे बेटा वीक्स नेम मतलब दिनों के नाम इसको सब्ता के नाम भी कहारते तो देखो सबसे पहले क्या है Sunday S-U-N-D-A-Y Sunday Sunday means रवी बार क्या S-U-N-D-A-Y Sunday Sunday means रवी बार तो देखो Monday Monday means सोम बार Monday means सोम बार M-O-N-D-A-Y Monday means सोम बार M-O-N-D-A-Y Monday Monday means सोम बार Tuesday T-U-E-S D-A-Y Tuesday Tuesday means मंगल बार T-U-E-S-D-A-Y Tuesday Tuesday means मंगल बार पिद्यों को Wednesday W-E-D N-E-S D-A-Y Wednesday Wednesday means बार W-E-D N-E-S D-A-Y Wednesday Wednesday means बार Thursday T-H-U-R-S D-A-Y Thursday Thursday means गुरुवर T-H-U-R-S D-A-Y Thursday Thursday means गुरुवर Friday Friday means शुक्रिवार. क्या स्पेलिंग है? F-R-I-D-A-Y. Friday means शुक्रिवार. Saturday. Saturday क्या स्पेलिंग है? S-A-T-U-R-D-A-Y. Saturday means शनिवार. S-A-T-U-R-D-A-Y. Saturday means शनिवार. तो एक बार फिर से रिविजन करते हैं. बच्चों आप में जो fruits की spelling, sorry colors की spelling जो लिखी थी, मैंने आपको लिखाई थी. वो आपने CW, SW में दोनों में किया है. इसी तरह इसको भी CW में एक बार करना है और SW में दो बार. कैसे? CW में एक बार और SW में दो बार करने है. जिस तरह मैंने लिखा है, spelling, उच्चार, फिर उसका अर्थ. क्या? Spelling, उच्चार और उसका अर्थ. आपको सुन्दर सुन्दर अक्षरों में लिखना है ठीक है? आज हमने days name, which name सीखें. फिर कल आपको month name सीखाएंगे, मतलब मईनों के नाम. फिर अपन फेजी टेवर सीखेंगे, फ्लावर सीखेंगे, वी में दी में हम लोग अपने आगे सीखेंगे. तो सबसे पहले एक बार फिर से रिवीजन करो. S-U-N-D-A-Y Sunday, Sunday means र वीवर. S-U-N-D-A-Y Sunday, Sunday means र वीवर. M-O-N-D-A-Y Monday, Monday means वीजन करो. M-O-N-D-A-Y Monday, Monday means Som War P-U-E-S-D-A-Y Tuesday, Tuesday means Mangal War T-U-E-S-D-A-Y Tuesday, Tuesday means Mangal War W-E-D-N-E-S-D-A-Y Wednesday, Wednesday means Booth War W-E-D-N-E-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B-N-S-D-A-Y-B सब्सक्राइब करना है तो बच्चों आज कौन सब्सक्राइब γ वेनस बी बंधि में तो आप लोगों को आते ही होंगे इसलिए आपको इसको सब्सक्राइब करना है इसके साथай इस पहलिंग के साथ यह आपके एग्जाम में बेटा आएंगे समझद बने इसलिए जो भी स्पेलिंग आपको दी जाती है उसको आपको लिखने के साथ साथ याद भी करना है आज हमने क्या सीखा है बच्चो आज हमने विट्स नेम सीखें मतलब दिनों के नाम सीखें क्या सीखा है दिनों के नाम फिर आगे के वीडियो में आपको महिनों के नाम सीख झाल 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 झाल